Hello guys, welcome to my YouTube channel medrenal with dialysis. जैसे कि आप सभी को पता है कि पहले के वीडियो में मैंने टेस्ट और प्रिपरेशन के बारे में बताया था, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने मैसेज किया था alarm के बारे में कि मैं alarm के बारे में बताऊं। अगर हम Dialysis कर रहे हैं तो उस टाइम पे बहुत सारे alarm आते हैं जिनका सॉल्यूशन हमें नहीं पता रहता है, जैसे conductivity alarm हो गई, arterial, venous, TMP, और जो लाइटें जलती हैं उन लाइटों का क्या मतलब होता है Dialysis machine में, ये सारी चीज़ें आज हम देखेंगे। वन मोर थिंग, आप सभी को थैंक यू सो मच, मेरे 400 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं, ऐसे ही मुझे आगे सपोर्ट करते रहिए। फर्स्ट है conductivity alarm. Conductivity नॉर्मल जो conductivity होती है वो 12 से 16 के बीच में होती है, ठीक है। Conductivity alarm, low conductivity mostly क्यों आता है? पुअर वाटर फ्लो के कारण, या जहाँ आरओ से पानी आ रही है वो इनलेट प्रेशर जहाँ से आ रही है वहाँ पे प्रेशर कम है, इस वजह से। रॉन्ग डायलासेट कंसिडर, जो पार्ट ए पार्ट बी है, कॉन्सेंट्रेशन है ना, कॉन्सेंट्रेट जो डायलासेट है वो अलग, जो कंसनट्रेट कंटेनर है पार्ट ए पार्ट बी का या बाई बैग है ऑनलाइन मशीन में, ये क्या होता है ख़त्म हो जाए रहता है, उस टाइम पे भी conductivity alarm आता है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन हम क्या कर सकते हैं, अगर ऑनलाइन मशीन है तो हम बाई बैग को चेंज कर देंगे। अगर निप्रो की मशीन है या कोई दूसरी मशीन है जिसमें पार्ट ए और पार्ट बी लगी हुई है तो उस टाइम पे क्या करेंगे, पार्ट को चेंज करेंगे, ठीक है। अगर आपने आ, घोला हुआ है तो उसको क्या करेंगे, फेंक के दूसरा बना के हम उस पर लगाएंगे तो conductivity चली जाएगी। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें, अगर कोई भी मशीन में alarm आ रही है तो उसके बाजू में एक क्वेश्चन मार्क या एक दिया रहता है बटन, उसको क्लिक करने से वहाँ पर उसका सॉल्यूशन सॉल्यूशन बताता है। तो कोशिश करिए कि उसे एक बार आप पढ़ के उसको सॉल्व करें। अब इसमें हाई conductivity alarm भी आती है। कभी-कभी क्या होता है, जो पार्ट ए रहता है पार्ट बी रहता है, वो उसका जो पाउडर रहता है वो कभी-कभी ज़्यादा हो जाता है, उस टाइम पे भी हाई conductivity alarm आती है, तो उसमें भी हमें पार्ट को चेंज करना है। दूसरा arterial pressure, normal arterial pressure जो रहता है वो 60 टू 200 के बीच में ऐसा रहता है, ठीक है। तो लो arterial प्रेशर अगर आ रहा है तो क्यों आ रहा है, क्या क्या रीज़न से हो सकता है लो arterial प्रेशर? देखो आर्टरी का है, जाहिर सी बात है ना, तो हाइपोटेंशन, हाइपोवॉल्यूमिया है ना, इन सब के कारण भी लो arterial प्रेशर हो सकता है। अगर जहाँ से हम ले रहे हैं, जैसे AVF है तो वहाँ पे स्टेनोसिस हो गया है, इनफ्लो नहीं आ रहा है, या फिस्टुला है वो अच्छे तरीके से मैच्योर नहीं हुआ है, तो भी लो arterial प्रेशर आता है। रॉन्ग लीडलिंग नेसेस, जो लीडलिंग हम किए रहते हैं वो कभी-कभी क्या होता है, पोजीशन गलत हो जाता है, उस वजह से भी लो आर्टरी प्रेशर आता है। या कहीं से जो लाइन रहती है, जो कनेक्शन रहता है वो ढीला हो जाए रहता है, ये सारे रीजंस हो सकते हैं, ठीक है। तो लो arterial प्रेशर रहता है तो इस टाइम पे हमें सॉल्यूशन क्या करना है, इस टाइम पे हम सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं, जो हम एवीएफ लगाए हैं निडल है ना, उसका पोजीशन हम ठीक करेंगे, या हमने लाइन कनेक्ट किया है टेम्परेरी वेस्कुलर एक्सेस पे तो हम देखेंगे कहीं लाइन अगर कनेक्शन लूज़ हो गया है तो वहाँ पे हम उस कनेक्शन को ठीक करेंगे। हाइपोटेंशन पे है तो हम यूएफ को थोड़ा कम कर देंगे, ब्लड फ्लो को कम कर देंगे, तो इस टाइम पे भी क्या है, ये alarm जो है चला जाएगा। दूसरा venous प्रेशर, ठीक है। venous प्रेशर क्या होता है, जहाँ से हमारा जो ब्लड रहता है वो वापस बॉडी में जाता है जिसके थ्रू, ठीक है, तो वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम होती है तब venous प्रेशर आता है। venous प्रेशर हमेशा पॉजिटिव होता है और arterial प्रेशर हमेशा नेगेटिव होता है, ठीक है। venous प्रेशर पोस्ट पंप का प्रेशर होता है, ठीक है। तो हम पहला देखते हैं high venous pressure. High venous pressure कब आता है, नॉर्मल जो है 100 टू 150 एम एम एच जी, ठीक है। हाई venous प्रेशर कब आता है, अगर क्लॉटिंग है venous चैम्बर पे, ट्यूबिंग पे या डायलिजर पे कहीं पे भी क्लॉटिंग रहती है तब venous प्रेशर हाई आता है। या जो कनेक्शन हम किए रहते हैं टेम्परेरी वेस्कुलर एक्सेस पे वहाँ पे डिसरप्शन रहता है तब हाई venous प्रेशर आता है। अगर वेस्कुलर एक्सेस जो है, ठीक है, या venous एक्सेस है, venous का जो जहाँ से हम एवीएफ लिए हैं वहाँ पे अगर स्टेनोसिस है या नीडलिंग अच्छे से नहीं हुई है उस टाइम पे भी क्या होता है, venous प्रेशर हाई आता है। क्या हो सकता है, अगर कोई भी सी लाइन क्लैंप है तो देखो लाइन क्लैंप है तो ब्लड को जाने का एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल सर्किट में जगह नहीं मिल रहा है तो जाहिर सी बात है वहाँ पे venous प्रेशर हाई आएगा, क्योंकि बॉडी में नहीं जा रहा है तो उस टाइम पे क्या होता है, venous प्रेशर हाई आता है। तो हमें सिंपली क्या करना है, पहले देखना है कि कहीं पे क्लैंप हुआ है तो उस क्लैंप को हम अपने को ओपन कर देना है। क्लैंप ओपन करने के टाइम हमें ध्यान रखना है कि जो ब्लड फ्लो है वो कम में रहे, क्योंकि एकदम से हम क्लैंप खोलेंगे और वो बॉडी में जाएगा तो उससे पेशेंट को दिक्कत हो सकती है। अगर हमें क्लॉटिंग थोड़ी थोड़ी नज़र आ रही है तो हम एनएस से फ्लश कर देंगे, ठीक है, तो उससे क्या होगा, venous प्रेशर थोड़ा सा अपना ठीक हो जाएगा। एवीएफ निडल है तो एवीएफ निडल को हम उसका पोजीशन को क्या करेंगे, थोड़ा ठीक कर देंगे। दूसरा लो venous प्रेशर, ठीक है, जो लो venous प्रेशर रहता है, अब ये क्यों आता है, लो venous प्रेशर में लास्ट ज़ीरो तक वो जा सकता है, ठीक। रीज़न क्या क्या हो सकते हैं, पहला ये कि जो लाइन रहता है, जो venous लाइन रहता है उसका कनेक्शन क्या रहता है, डिसकनेक्ट हो जाता है, ठीक है। अगर हम वेस्कुलर एक्सेस लिए हैं, परमानेंट हो चाहे टेम्परेरी हो, वहाँ से लाइन अगर ट्यूबिंग की लाइन डिसकनेक्ट हो गई है तो लो venous प्रेशर आएगा, या वेस्कुलर एक्सेस का निडलिंग अच्छे से नहीं हुआ होगा तो आएगा, ठीक है। अगर ब्लड पंप का स्पीड कम है तो लो when venous pressure आता है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लड पंप स्पीड से क्या लेना देना है, लीजिए ब्लड फ्लो आपने रखा है डेढ़ सौ और अपने डायलासेट को रख दिया है फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड, तो उस टाइम पे क्या होता है, वो दोनों हमेशा जो ब्लड फ्लो जितना रहता है उसका डायलासेट उसका जस्ट डबल रहता है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, वो ज़्यादा हो गया है। तो इस टाइम पे क्या होता है, लो venous प्रेशर आता है। का ध्यान रखना है कि जो ब्लड प्रेशर, जो ब्लड फ्लो है, ब्लड पंप का जो स्पीड है उसको हम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे सॉल्यूशन में, है ना। या एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल जो सर्किट है वहाँ पे जैसे सेंसर लगा हुआ है, है ना, venous प्रेशर के लिए सेंसर लगा हुआ है, अगर उस सेंसर से ट्यूबिंग हो सकता है आगे पीछे कुछ हो गया होगा, हट गया होगा, डिसकनेक्ट हो गया होगा, क्या करना है, उसको फिक्स करना है। सेकेंड चीज़ हमें करना है, लो venous प्रेशर आ रहा है तो वैस्कुलर एसेस में कुछ प्रॉब्लम होगा, उसको फिक्स करना है। अब TMP alarm, trans membrane alarm अगर आ रहा है Dialysis Machine में, देखो TMP alarm क्या होता है, डायलिजर जो रहता है, है ना, डायलिजर में जो मेम्ब्रेन रहता है तो उसमें दो कंपार्टमेंट है, ब्लड कंपार्टमेंट और डायलासेट कंपार्टमेंट। तो ये दो चीज़ों में जब मिसमैच होता है तब TMP alarm आती है। अब ये क्यों आ सकती है, हाई अल्ट्रा फिल्ट्रेशन रेट हो सकता है इस वजह से। अगर डायलिजर को रीयूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कि ब्लड लीक हो रहा होगा, है ना, या मेम्ब्रेन रप्चर हो गया होगा, उस टाइम पे TMP alarm आता है, या कहीं पे क्लॉटेड होगा लाइन या क्लैंप होगा तब TMP alarm आएगा। अगर TMP alarm लो आ रहा है, ट्रांस मेम्ब्रेन अगर लो आ रहा है तो Dialysis फ्लूइड का लीकेज हो सकता है या तो ओपनिंग हुआ होगा, ठीक है। अगर TMP हाई आ रहा है इसका मतलब ये है कि जो डायलिजर का सरफेस है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज़ हो रहा है, जिससे कि उसको फ्लो के लिए, ब्लड फ्लो के लिए अच्छे से जगह नहीं मिल रहा, मिल रही है, जिससे फिल्ट्रेशन अच्छे से नहीं हो पा रहा है, इसलिए TMP alarm आ रहा है। हम लोग को ये देखना है कि वहाँ पे डायलिजर में कुछ प्रॉब्लम है तो उसको चेंज करना है या तो हमें इंजीनियर को कॉल करना है। दूसरा टेम्परेचर alarm, ठीक है, टेम्परेचर alarm आ रहा है, ये क्यों आता है, जो Dialysis में इनलेट वाटर आती है उस वजह से आती है, ठीक है। ब्लड लीक alarm होती है, मेम्ब्रेन अगर रप्चर हो गया, जैसे मैंने अभी TMP alarm में बताया, तो उसमें क्या होता है, मेम्ब्रेन रप्चर होता है तो ब्लड लीक का भी alarm आता है, क्योंकि उसमें ब्लड कंपार्टमेंट से डायलिसिस कंपार्टमेंट में ब्लड आती है। एयर alarm, अब एयर alarm क्यों आता है, पूरा जो हमारा सर्किट है या तो वहाँ पे कोई कनेक्शन लूज़ हुआ होगा जिससे एयर आ रहा होगा, चाहे वो एनएस लाइन से हो, venous लाइन से हो या arterial लाइन से हो, या हम जहाँ से मेडिसिन दे रहे हैं वहाँ से हो, कहीं से अगर एयर आ रहा है और जो एयर सेंसर रहता है वो सेंस कर लिया, alarm आता है। या अगर एयर alarm आ रहा है तो उस टाइम पे हमें क्या करनी है, सबसे पहले पेशेंट का जो लाइन है उसको डिसकनेक्ट करके हमें रिसर्कुलेशन में डालना है। रिसर्कुलेशन करने के बाद हमें एयर रिमूव करना है। एयर रिमूव करने के बाद हमें वापस कनेक्ट करना है, क्योंकि अगर एयर बॉडी के अंदर चला गया तो पेशेंट को उसकी डेथ भी हो सकती है।
देन कभी कभी cpu error आता है, cpu error alarm आता है। तो ये क्या होता है, एक फंक्शन होता है Dialysis machine का, जो कि मेमोरी उसका जो रहता है उसकी वजह से आता है। तो इसलिए को कॉल करना है क्योंकि मशीन का वो प्रॉब्लम है, जो मशीन के अंदर रहता है, अंदर के पार्ट्स रहते हैं उसमें प्रॉब्लम रहता है। फिर hydraulic pressure alarm, ये hydraulic pressure alarm किस में आता है, जो ऑनलाइन मशीन्स होती है उसमें। ये क्यों आता है, डिसइंफेक्शन हुआ है, ठीक है, या कहीं पे लीकेज हो रही है, या एयर आ गया है उस उस हाइड्रोलिक सिस्टम में, मतलब जो वाटर कंटेंट जहाँ से वाटर आ रही है वहाँ पे, तो उस टाइम पे क्या है, ये alarm आता है। सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके लिए हमें प्रॉपर हॉट रिंस दे देना है एक से दो बार। उसके बाद हम प्रिपरेशन में डाल के देखेंगे, अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो हमें सर्विस इंजीनियर को कॉल करना है, उनको बताना है कि हमें हॉट रिंस डिसइनफेक्ट करने के बाद भी नहीं ठीक हो रहा है, ठीक है। उसके बाद ये आपने Dialysis machine में ये देखा होगा, ये लाइटिंग, इसका मतलब क्या होता है, जो रेड वाली रहती है इसका मतलब ये है कि कोई प्रेशर आ रहा है, कोई alarm आ रहा है, उस टाइम पे ये रेड लाइट जलती है। और इस टाइम पे ब्लड पंप क्या होती है, बंद हो जाती है, ठीक है। उसके बाद जो येलो रहती है ये प्रिपरेशन मोड पे रहती है कि हाँ मशीन प्रिपेयर हो गया, हम Dialysis पे ले सकते हैं। ग्रीन वाली जो रहती है ये Dialysis चलते रहती है तब आती है। सो थैंक यू गाइज़, आज का मेरा टॉपिक था alarm के ऊपर। आपको अगर और कुछ जानना है तो आप मेरे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, वहाँ क्वेरीज जो भी होंगी उसको आप पूछ सकते हैं। Keep learning, keep sharing, thank you.